का होस्ट तौसीफ क्राइपाक। कुछ ज़रूरी बातें आपसे शेयर करना चाहूँगा आज इस प्लेटफॉर्म से। वो बातें क्या है, Fire and Emergency को लेकर जब भी हम देखते हैं किश्तवाड़ ज़िला हेडक्वार्टर पर या उसके बेशतर जो इलाका जाते हैं उन पर जब आग लगती है तो हमेशा जो है Fire and Emergency को तंज कसा जाता है। अब कुछ बातें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा जो मैं भी आए रोज़ देखता हूँ और जो इस आज के जो Fire and Emergency के जो इंचार्ज यहाँ पर हैं पृथ्वीराज जी, उनसे भी कुछ बातें शेयर करने चाहूँगा, उससे भी कुछ बातें लेने की कोशिश करूँगा और आप तक वो बातें पहुँचाने की कोशिश करूँगा। कुछ चीज़ें पहले मैं आपसे शेयर करूँगा कि जब भी किश्तवाड़ के ज़िला हेडक्वार्टर पर आग लगती है, इसके आस पड़ोस में जब आग लगती है, जब भी Fire and Emergency की गाड़ी निकलती है तो हमें अपने आप में एक अकल होनी चाहिए थी कम अज़ कम, क्योंकि किश्तवाड़ ज़िला हेडक्वार्टर तो फोर लेन नहीं है कि जहां पर गाड़ियां सौ के ऊपर की स्पीड से दौड़ाई जाएगी और गाड़ियां भी दौड़ती रहेंगी, वैसा तो कुछ नहीं है। यहाँ पर लिंक रोड्स, हमारे जो हाईवे के रोड्स हैं जैसे लिंक रोड्स हैं, उसके बाद जब हम रॉन्ग पार्किंग करते हैं, उसके बाद हम सायरन भी बजते हैं, मगर हमारे जो ड्राइवर हजरात हैं वो गाड़ी साइड पर नहीं लगाते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा और इनसे भी जानने की कोशिश करूंगा जो यहाँ आज Fire and Emergency के इंचार्ज हैं, उनसे जानने की कोशिश करें। सर, सबसे पहले अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सर, आज आप यहाँ किश्तवाड़ के अंदर आए हैं और यहाँ इस Fire and Emergency सर्विस को आप संभाल रहे हैं। यहाँ पर जब भी आग लगती है या आपने आगे पीछे बाकी जगहों पर भी आपने ड्यूटी दी होगी, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, ज़रा हमारे जो हमें देख रहे हैं उनसे क्या अपील रहेगी?
सर, पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ आपके चैनल का।
जी।
सर, पहले तो हमारी लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि जब भी Fire Emergency की गाड़ी यहाँ से स्टेशन से मूव होती है, हमें सर बहुत से आगे मुश्किलात आते हैं, खासकर ट्रैफिक जाम का सर होता है।
जी।
जब भी हमारी गाड़ी जैसे लिंक रोड में ले लो, यहाँ से माली पट का जाता है या यहाँ से बुंदस्तान का जाता है सर, क्योंकि लिंक रोड सर बहुत शॉर्ट कंजस्टेड है और साथ में सर रॉन्ग पार्किंग होती है, तो इसकी वजह से सर हमें बहुत मुश्किल, सायरन गाड़ी हमारी बजता रहता मगर सर हमें साइड देने पर कोई राज़ी नहीं है।
बिल्कुल।
इस बारे में सर हमने बहुत कोशिश की कि भाई जब भी Fire Emergency की गाड़ी चलती है तो कम से कम रास्ता दे दो। अगर सर spot पर हम पहुँचते भी हैं तो सर उसको हम हमें हैंडल करने में बहुत मुश्किल आता है। क्यों कि सर लोग हमें काम करने नहीं देते हैं। सर फायर को कंट्रोल करना कोई एक आम आदमी का काम नहीं है ये एक सर ट्रिक है।
जी।
तो जितना हमारा तजर्बा है, जितना जी जान से हम सर मेहनत करते हैं, तो हम सर अपनी चाहते हैं कि हमें with in time with in time हमारी फायर पर कंट्रोल किया जाए।
जी। जी।
तो सर इसलिए हम आपके चैनल के माध्यम से लोगों के रिक्वेस्ट करते हैं कि सर हमें जब हम आग पर पहुँचते हैं, लोग कम से कम हमें लोग काम करने दें ताकि हम किसी की जान और माल की हिफाजत कर सकें।
जी।
तो सर यही खास करके मैं फिर दोबारा सर ये ट्रैफिक जाम का बात दोहराता हूँ। यहाँ से कुली चौक से लेकर सर नीचे बस स्टैंड का जो रास्ता बहुत कंजस्टेड है, तो सर जब भी हमारी गाड़ी जाती है, अब हरियाल का रास्ता सर दो रास्ते, एक तो बंद हुआ है, अब पूरी आमदोरफ्त सर एक रास्ते से दी है।
जी। बिल्कुल।
सर यहाँ से भी गाड़ी आती है, वहाँ से और गाड़ी बहुत हमारी बड़ी होती है सर, तो अगर छोटी सी गाड़ी आई तो उसमें सर हमें बहुत मुश्किल
सर, सर एक सवाल आपसे पूछना चाहूँगा। सर, एक बात है, जब आप स्टेशन पर पहुँचते हैं, मैंने भी अक्सर देखा है, मैंने भी बड़े इंसिडेंट्स को कवर किया है। जब आप spot पे पहुंचते हैं, आपके लड़के वहां पर पहुंचते हैं, उन्हें जब पाइप आप लगाते हो तो जहां जिस स्टेशन पर आग लगा होता है वहां पर कोई और ही उस पाइप को हैंडल कर रहा होता है। वो क्या मसला है, वो आज तक मेरी समझ में नहीं आया।
सर वही वही तो असली मुश्किलात हुई है।
जी।
जब सर हम आग पर पहुंचते हैं, जो हमारा जवान है उसको सर पता हमने कहाँ से आग पाइप लेनी है, कहाँ कैसे हमने ब्रांच लगानी, उस पर लोग सर क्या करते हैं, हमसे पाइपें छीन लेते हैं और अपनी मर्जी से काम सर करते हैं, उल्टी पाइप बिछाते हैं।
जी।
अब सर दो अगर पाइपें हमारी उल्टी हो गई तो कम से कम हमारा पंद्रह मिनट का नुकसान चले जाता है।
जी।
अगर वो पाँच मिनट सर हमारा एक घंटा बन जाता है, क्योंकि जब हम दो पाइपों को सीधा करते हैं तो सर उसमें टाइम लगता है। अगर हमें खुद काम करने दे, हमारे जवानों को खुद काम करने दे, तो सर ऐसी नौबत नहीं आ जाए। मैं श्योरिटी से कहता हूँ कि ऐसी नौबत नहीं आ जाएगी अगर हमारे जवानों को काम करने दे, सही तरीके से हम काम करने दे। क्योंकि सर विद इन मिनट्स अगर जैसे यहाँ अगर हमें कॉल आती है विद इन मिनट, अगर कोई चप्पल में होता है, कोई जिस हिसाब से होता है सर वैसे निकल जाता है।
जी।
हम कोशिश करते हैं सर कि हम विद इन मिनट spot पर पहुँचे और आप काम शुरू करें सर।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। ये थे Fire and Emergency के जो इंचार्ज हैं यहाँ पृथ्वी राज जी मेरे साथ बात कर रहे थे। उन्होंने कुछ पॉइंट आउट किए हैं, कुछ चीज़ें पॉइंट आउट की है। सबसे पहला पॉइंट आउट क्या किया कि जब भी गाड़ी स्टेशन से निकलती है तो हमारा सायरन बजना शुरू हो जाता है। अक्सर मैंने भी क्या देखा है कि जब सायरन वाली गाड़ी हमारे शहर के बीच से जाती है या हमारे शहर के आगे पीछे कहीं जाती है तो लोग आगे से ब्रेक मारकर पूछते हैं कि क्या हुआ। यार सायरन बज रहा है तो सायरन बजने का मतलब है कि Emergency है। उसके उसको पूछने के बजाय आप उसे रास्ता दें, उसे स्टेशन तक पहुंचने दें। एक बात ये। दूसरी बात ये कि जब स्टेशन से गाड़ी निकलती है, जब हम हाईवे पे दौड़ते हैं या लिंक रोड्स पर किसी उस गाड़ी को दौड़ाते हैं, तो जो रॉन्ग पार्किंग करते हैं, जो रॉन्ग पार्किंग में गाड़ी लगाते हैं, तो कम से कम उस वक्त हमारी गाड़ी को जगह दें। उसके बाद इन्होंने तीसरा पॉइंट आउट किया है कि जब हम स्टेशन पर पहुंचते हैं तो हम जब हम पाइप बिछाते हैं तो पाइप को बिछाने के लिए मेल एंड फीमेल का सिस्टम होता है, मगर जो वहाँ के लोग मकामी होते हैं उस वक्त वो खुद ही उस पाइप को उठाते हैं और मेल को मेल के साथ जोड़ देते हैं, जो उस पाइप को जोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। उन्होंने कहा है कि जब हम स्टेशन पर पहुंचते हैं हमारे लड़कों को कम से कम काम करने दिया जाए ताकि हम जो नुकसान हो उसको कम से कम नुकसान हो जाए। नहीं, सभी लोगों से अपील की है कि जिस वक्त भी Fire and Emergency की गाड़ी स्टेशन से निकलती है उसको कम से कम जगह दें और उस वक्त जब वो स्टेशन पर पहुंचे उसको उन, उनके जो लड़के होते हैं उनको काम करने की पूरी आ, जो आज़ादी दें, नहीं तो वो खुद ही क्या करते हैं, खुद ही पाइपें उठाते हैं, खुद ही आग बुझाना शुरू कर देते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो जब आप देखेंगे, जब ये आवाम देखेगी, जब जम्मू कश्मीर की आवाम ये देखेगी, क्योंकि Fire and Service सिर्फ एक जगह डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ के अंदर नहीं है, बल्कि जम्मू कश्मीर के अलग अलग इलाकों के अंदर ये स्टेशन हैं। मुझे उम्मीद है जो भी लोग इस वीडियो को देखेंगे, इन बातों पर अमल करेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।